इन कुछ दिनों में ना बहुत सारी चीजें हो रही है one piece को लेकर के। जैसे कल के एपिसोड में लूफी ने कॉन्करर हाकी के साथ क्या किया मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है। अब देखो, तुम में से बहुत सारे लोग, चाहे वो एनिमे वॉचर हो या मांगा रीडर हो, क्या फर्क पड़ता है, हो तो one piece फैन ही ना। लेकिन ज्यादातर को ये नहीं पता कि आखिर ये वाला जो लूफी ने किया और काइडो जो इतने टाइम से जो कॉन्करर हाकी के साथ फाइट करता था वो आखिर काम कैसे करता है। सबसे पहले तो ये क्लियर कर दूं, एडवांस कॉन्करर हाकी या कॉन्करर हाकी कोटिंग, ये कहीं पर भी ऐसा फिक्स नेम हमें मांगा या फिर एनिमे में नहीं बताया गया है। एक्चुअली ये नाम जो है हम one piece फैंस ने ही दिया है ताकि हम लोग इस चीज को कुछ बुला सके और इसको आसान भाषा में मतलब समझ सके। अगर कोई नाम बोल दिया तो लोग समझ जाएं कि इसकी बात कर रहा है ये बंदा। और एक बात, बहुत सारे लोगों को ये लगता है colour of supreme king haki, kings haki, supreme haki या फिर कॉन्करर हाकी, ये सब अलग अलग है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एक्चुअली में ये सब अलग अलग नहीं है, एक ही है। मैं कॉन्करर हाकी बोलता हूं क्योंकि मुझे कॉन्करर हाकी बुलाना ज्यादा अच्छा लगता है। सबका मतलब एक फेवरेट नाम होता है ना, मेरा ये फेवरेट नाम है कॉन्करर हाकी। और बहुत सारे लोग ना यार इसे colour of supreme king haki भी कहते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं हो जाता है कि वो कॉन्करर हाकी से एक लेवल अप वाला है, एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं है। वो कॉन्करर हाकी को ही कहा जाता है, बस अलग अलग वेबसाइट या अलग अलग साइट्स पे जो है ट्रांसलेशन के वजह से ऐसा कहा जाता है। वरना अगर तुम एनिमे उठा के देख लो या फिर अगर तुमको जापानीज रीड करना आता है तो तुम वहां जाकर के पढ़ सकते हो जापानीज में मांगा, वहां पर होसुकु ही लिखा हुआ होता है, जिसका ट्रांसलेशन जो है अलग अलग कर दिया गया, मतलब एक ही चीज को अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। तो इस वजह से कभी भी कंफ्यूज मत होना। अब आते हैं ये काम कैसे करता है, जो लूफी ने एपिसोड 1028 में दिखाया है और काइडो इतने टाइम से कर रहा था, या फिर रॉजर और व्हाइट बियर्ड भी करते हैं और ओडेन भी ये करता है और यामाटो भी करती है। इसके लिए पहले तुम रियू को समझो, और रियू को समझने के लिए पहले हम आर्मामेंट हाकी को समझेंगे। आर्मामेंट हाकी में क्या होता है, इसमें यूजर ना आर्मामेंट हाकी को अपने बॉडी के किसी एक पार्ट में या फिर पूरे बॉडी में जो है कोट करता है, एक लेयर की तरह चढ़ाता है। साथ ही साथ वो अपने वेपन्स में भी चढ़ा सकता है। लेकिन वही रियू यूजर अपने बॉडी में इसे फ्लो करवाते हैं। अब यार देखो, बहुत सारे one piece फैंस के बीच में एक मिथ भी फैला हुआ है कि रियू मतलब एडवांस आर्मामेंट हाकी, जो कि एक तरह से बुलाना गलत है। जो कि क्यों गलत है बताता हूं। खुद एनिमे या कह लो मांगा कह लो, ह्योग्रो ने यह बात कंफर्म किया है, रियू मतलब हाकी होता है। उसने खुद बोला है यार तुम्हारे यहाँ इसे हाकी कहते हैं, हमारे यहाँ इसे रियू कहते हैं। मतलब नाम भले ही अलग अलग है लेकिन चीज एक ही है, बस यूज करने का तरीका थोड़ा सा अलग है, क्योंकि रियू में फ्लो करवाना पड़ता है। अब जो अकाजा 9 है, ह्योग्रो है, जहां तक हमें अभी तक one piece में दिखाया गया है, इनके पास कॉन्करर हाकी नहीं है, इनके पास आर्मामेंट और ऑब्जर्वेशन हाकी है। ऑब्जर्वेशन हाकी का काम अटैक को प्रेडिक्ट करने के काम में आता है, इससे तुम अटैक नहीं कर सकते जहां तक हमने अभी तक देखा है। बचता है आर्मामेंट हाकी। ये लोग आर्मामेंट हाकी को अपने बॉडी में फ्लो करवाते हैं।
और इसी को ये लोग कहते हैं रियो, मतलब हाकी को अपने बॉडी में फ्लो करवाना ही कहलाता है रियो, समझ रहे हो। बट जो one piece वर्ल्ड में कुछ ऐसे यूजर्स हैं जिनके पास है Supreme King Haki या कह लो कॉन्करर हाकी, जो कि बहुत ही रेयर कैरेक्टर्स के पास है। और उन्हीं रेयर कैरेक्टर्स में से कुछ कैरेक्टर्स जिनको तुम उंगली में गिन सकते हो, वो कैरेक्टर्स क्या करते हैं, कॉन्करर हाकी को फ्लो करवाते हैं, जैसे कि काइडो। और हाँ, एक बात जरा तुम गौर करना, तुमने अभी तक काइडो को जितना बार भी फाइट करते हुए देखा है, क्या तुमने एक बार भी गौर किया उसने आर्मामेंट हाकी कोटिंग किया हो? अब देखो ये चीज गौर करना भी दिक्कत देता है, because Kaido का जो कानाबो है वो ब्लैक कलर का है, इस वजह से वो आर्मामेंट हाकी कोटिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये बात का पता ही नहीं चलता। बट मैं तुम्हें जानकारी के लिए बता दूं, वो कॉन्करर हाकी को अपने बॉडी में फ्लो करवाता है और उसने लूफी को जितना बार भी कूटा है या फिर बाकियों को जितना बार भी कूटा है, वो कॉन्करर हाकी को ही फ्लो करवा के कूटा है। और ये बात लूफी तब नोटिस करता है जब काइडो रैग्नारॉक यूज करता है, वहां पर से ब्लैक लाइटनिंग निकलता है। और जो कुरी में काइडो ने जो लूफी को फर्स्ट टाइम कूटा था, उस वक्त भी काइडो ने कॉन्करर हाकी को ही फ्लो करवा के मारा था। और एक बात, जब भी कोई कॉन्करर हाकी को फ्लो करवाता है और उससे किसी को मारता है, भाई वहां से ना ब्लैक लाइटनिंग निकलती है। ये चीज तुम एपिसोड में भी देख लेना और मांगा में भी देख लेना। खैर मुझे जहां तक लगता है मैंने तुम सबको समझा दिया कि आखिर ये जो कॉन्करर हाकी वाला जो लूफी ने नया चीज सीखा है ये काम कैसे करता है। एक्चुअल में लूफी अपने बॉडी में इससे पहले वो आर्मामेंट हाकी को फ्लो करवा रहा था, इस बार इसने कॉन्करर हाकी को फ्लो करवाया बस। और काइडो बहुत पहले से ये चीज कर रहा है तो उसका पल्ला तो भारी रहेगा ही रहेगा। खैर एक और सवाल उठ सकता है तुम्हारे दिमाग में, क्या कॉन्करर हाकी को फ्लो करवाना रियू है? जिसका जवाब मैं दूंगा हाँ, because haki मतलब रियू और रियू मतलब हाकी, बस उसे अलग अलग नाम से बुलाया जाता है, लेकिन चीज एक ही है। हाँ, उसको यूज करने का तरीका थोड़ा सा अलग है because रियू में फ्लो करवाना होता है। खैर अब तुम सब जो है कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हो, अगर कुछ सवाल रह गया तो तुम लोग पूछ सकते हो, कमेंट बॉक्स खाली है। साथ ही साथ वीडियो अगर तुमको पसंद आया और तुम्हें यह बात पहले नहीं पता था तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। साथ ही साथ यार इस चैनल पे नए आ गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं जब भी वीडियो डालूंगा तुम्हें नोटिफिकेशन चल जाएगा। और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो यार, डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक मैंने दे दिए हैं। और चिंता मत करो, वीडियोस ऐसे ही रेगुलर आते रहेंगी और वीडियोस का वेट करना, कल थ्योरी वीडियो आ रहा तो उसके लिए वेट करो। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।